तो इस वीडियो में आप एक और ब्यूटीफुल इडियम सीखेंगे, A stone's throw. इसको अवे के साथ ऐड करके अक्सर बोला जाता है, इसलिए इसमें अवे को एक ब्रैकेट में लिखा गया है। तो ये पूरा बन जाता है a stone's throw away. So let's start. इसका मीनिंग आप सबसे पहले समझिए। इसका मीनिंग होता है a short distance near by, यानी पास में। तो जब आप कोई स्टोन, पत्थर उठा के आप थ्रो करते हैं, फेंकते हैं, तो कितना दूर गिरते हो? 25 मीटर, 50 मीटर, 100 मीटर। ऐसा नहीं है कि वो 2 किलोमीटर, 4 किलोमीटर मीटर दूर गिरेगा, ऐसा नहीं है, यानी वो पास में गिरता है। तो अगर कोई, कोई हॉस्पिटल, कोई बस स्टॉप, कोई स्कूल अगर आपके घर के पास है तो आप कहते हो कि hospital is just a stone's throw away from my house, my school is a stone's throw away from my house, the bus stop is a stone's throw away from my house. यानी वो मेरे घर के पास हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आपने स्टोन उठा के थ्रो करना है, वो बस एक इडियम है और इसका मतलब होता है पास में। कुछ एग्जाम्पल्स आप और समझिए। The bus stop is a stone's throw away from my house, the animal was sitting just a stone's throw away from us. यानी जो एनिमल था वो हमसे एक स्टोन्स थ्रो अवे बैठा था, यानी पास में बैठा था। इसका मतलब ये नहीं कि आपने स्टोन उठा के थ्रो करना है। आपके कहने का मतलब ये है कि वो इतना, इतने नज़दीक में है कि अगर आप एक स्टोन थ्रो करेंगे तो वहाँ तक पहुँच जाएगा। इसका मतलब ये नहीं कि आपने स्टोन थ्रो करना है, इट मीन्स कि वो पास में बैठा था। My house is just a stone's throw away from the sea. तो मेरा घर सी के पास में है। सपोज करो आप किसी को पूछते हैं कि मुझे एक, एक फ्लैट चाहिए सी के पास में, तो आप कह, तो फिर दूसरा पर्सन कहता है कि yes yes there is a 2 bedroom apartment which is just a stone's throw away from the sea. तो एक अपार्टमेंट है जो कि सी के पास में है। Is your house far from here? क्या तुम्हारा घर यहाँ से दूर है? No, it's only a stone's throw away. नहीं, ये पास में ही है। सो आई होप आपको इस इडियम का मीनिंग समझ आया होगा। I will catch you guys in the next video. Till then take care, God bless you.